हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके favourite YouTube channel spoken English master में। आज हम पढ़ेंगे थर्ड चैप्टर जिसका नाम है Mohan and his Veena, Mohan और उसकी वीणा। इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझेंगे और ग्लोसरी को भी देखेंगे। सो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। अपने साथ में आप किताब ले लीजिए, नोटबुक और पेन ले लीजिए, ताकि जब भी कहीं पे आपको कुछ भी चीज़ नोट करना हो तो उसे आप नोट कर सकें। सो आइए students, let's get the ball rolling. सबसे पहले हम पढ़ते हैं pre task. Study this pie chart and write a paragraph by answering the questions. Study this pie chart, इस पाई चार्ट का अध्ययन करो, एंड राइट अ पैराग्राफ, और एक पैराग्राफ लिखो, by answering the question, question को लिख करके, क्वेश्चन का आंसर दे करके। देखते हैं musical instrument liked by students, students के जरिए पसंद किया जाने वाला म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यानी कि संगीत का इंस्ट्रूमेंट। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, उससे पहले एक बार हम इस पाई चार्ट को देख लेते हैं। 50% हारमोनियम यानी कि 50% स्टूडेंट हारमोनियम पसंद करते हैं, 26% तबला पसंद करते हैं, 14% फ्लूट पसंद करते हैं और 10% गिटार पसंद करते हैं। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स पसंद करते हैं हारमोनियम को यानी 50%, और सबसे कम यानी कि लीस्ट पसंद करते हैं गिटार को 10%। सो आइए क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। Question number 1, which is the most popular musical instrument? Which मतलब कौन सा या कौन सी, which is मतलब कौन सा है, इज मतलब प्रेजेंट टेंस, कौन सा है, the most popular musical instrument, संगीत का सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध इंस्ट्रूमेंट, संगीत का सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? सो, देखते हैं चार्ट। चार्ट में दिखाई दे रहा है कि 50% स्टूडेंट पसंद करते हैं हारमोनियम को, तो विच की जगह पे आंसर क्या आएगा? हारमोनियम आएगा। आंसर लिखेंगे इस तरह से, harmonium is the most popular musical instrument. Question number 2, which is the least popular musical instrument? कौन सा सबसे कम प्रसिद्ध म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है? तो सबसे कम कौन सा है? गिटार है, ऑफ कोर्स गिटार, क्योंकि सिर्फ 10% है। तो आंसर हम लिखेंगे इस तरह से, guitar is the least popular musical instrument. आखिर में लगा देंगे full stop. Question number 3, how many of the students like the flute? कितने स्टूडेंट्स यानी कितने विद्यार्थियों को बांसुरी पसंद है, फ्लूट पसंद है? तो चार्ट देखते हैं, चार्ट में दिखाई दे रहा है कि 14% यानी कि 14% स्टूडेंट्स को बांसुरी पसंद है। तो हम आंसर इसका इस तरह से लिखेंगे, 14% student like the flute. फिर से सुन लीजिए, 14% students like the flute. Question number 4 देखते हैं। What is the difference between the popularity of flute and that of tablas? Question में कहा गया है कि फ्लूट और तबला की जो पॉपुलैरिटी है उसके बीच कितना डिफरेंस है या क्या डिफरेंस है। तो देखिए तबला 26% फेमस है और फ्लूट 14% फेमस है। तो 26 माइनस 14 करेंगे तो डिफरेंस हमको मिलेगा 12%। तो आंसर क्या आएगा? 12% is the difference between the popularity of flute and that of tablas. आखिर में हम लगा देंगे full stop. Question number 5, which instrument is liked by half of the students? इसमें कहा गया है कौन सा इंस्ट्रूमेंट इज लाइक्ड, कौन सा इंस्ट्रूमेंट पसंद किया जाता है by half of the students, यानी कि आधे स्टूडेंट्स के द्वारा। तो हमको पार्ट में साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि 50% लोग पसंद करते हैं हारमोनियम को, यानी कि harmonium is liked by half of the students. ये आपका आंसर है पांचवें क्वेश्चन का। आइए अब हम ग्लोसरी पढ़ लेते हैं पहले, ताकि ग्लोसरी पढ़ने के बाद हम जब चैप्टर को पढ़ें तो अच्छी तरह से चैप्टर का हम मीनिंग समझ सकें। तो फर्स्ट वर्ड है म्यूजिकल, ऑफ म्यूजिक, यानी कि संगीत का। Expressed means show feelings by words, शब्दों के जरिए अपनी फीलिंग्स को व्यक्त करना, उसको कहते हैं एक्सप्रेस। एक्सप्रेस का यहाँ पर सेकेंड फॉर्म इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब कि भावनाओं को व्यक्त किया, फीलिंग्स को व्यक्त किया पास्ट टेंस में। एक्सपेरिमेंट मीन्स ट्रायल, यानी कि प्रयोग, यानी कि किसी चीज को करने की कोशिश करना, उसे कहते हैं ट्रायल या प्रयोग। इंस्ट्रूमेंट डिवाइस, साधन, उपकरण। परफॉर्म टू डू समथिंग, कुछ करना। प्रेजेंट बिफोर पीपल, लोगों के सामने प्रस्तुत करना। बिफोर का मतलब यहाँ पे सामने से है। वोकल अटर्ड बाय वॉइस, आवाज के जरिए कहा गया। वॉइस का मतलब किसी सजीव की आवाज है और साउंड का मतलब किसी निर्जीव की आवाज। Incorporate, incorporate means make something part of a whole, एक किसी पूरे चीज के अंदर छोटी चीज को डाल करके पूरा एक बना देना, उसे कहते हैं इनकॉर्पोरेट, यानी कि समावेश करना, सम्मिलित करना, समाविष्ट करना। इंक्लूड का मतलब भी शामिल होना या शामिल करना। सूटेबल, अप्रोप्रिएट, यानी कि उचित, योग्य, सही यानी ठीक। अप्रूव, अप्रूव मीन्स एक्सेप्ट यानी स्वीकार करना, एंड अप्रिशिएट और तारीफ करना, प्रशंसा करना। अप्रिसिएशन, अंडरस्टैंडिंग एंड एंजॉयमेंट, यानी कि समझ और मजा, मौज मस्ती, आनंद, खुशी।
Determined, with one's mind made up, formally decided, दृढ़ निश्चय करना, अपने मन को पक्का करना किसी काम को करने के लिए, उसका मतलब होता है डिटरमिन्ड। डिप्रेस्ड, सैड यानी कि उदास, एंड विदाउट इंथुजियाज्म, बिना जोश के, बिना उत्साह के, उसे कहते हैं depressed. Beliefs, feeling that something is true, ऐसी भावना या ऐसा एहसास कि कुछ सही है, उसे कहते हैं बिलीफ्स, यानी हम कहेंगे श्रद्धा या मान्यता। डेप्थ यानी डीपनेस, यानी गहरापन या गहराई। एक्सपेक्ट्स पर्टिकुलर फीचर्स, खास विशेषता या खास गुण। सो आइए स्टूडेंट अब हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। चैप्टर को हम वन बाय वन, एक के बाद एक, हिंदी में अच्छी तरह से समझेंगे। सो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं हम। Mohan was born in a family of musicians. Mohan was born, Mohan पैदा हुआ था, in a family of musicians, संगीतकारों की एक परिवार में। Music was in his blood, music was था, इन हिज ब्लड, उसके खून में, म्यूजिक उसके खून में था। He grew up with musicians, he grew up, वह बड़ा हुआ, विथ म्यूजिशियंस, संगीतकारों के साथ। ग्रो अप का सेकेंड फॉर्म यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है क्योंकि यह पास्ट टेंस का सेंटेंस है, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस में हम वर्ब का सेकेंड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। मैं गया, आई वेंट, मैं खाया, आई एट, मैं सोया, आई स्लेप्ट, इस तरह से सेकेंड फॉर्म इस्तेमाल किया जाता है सिंपल पास्ट टेंस में। Like his father and other family members, like his father, उसके पिताजी की तरह, एंड और अदर फैमिली मेंबर्स, दूसरे परिवार के सदस्यों की तरह। यहाँ पे एंड का इस्तेमाल दो वर्ड्स को जोड़ने के लिए किया गया है। जब किसी दो वर्ड्स या दो सेंटेंस को जोड़ने के लिए किसी एक वर्ड का इस्तेमाल करते हैं तो उसे हम कहते हैं कंजक्शन, उसी को हम कहते हैं conjunction. He was initially trained in vocal music and then he tried his hand at the violin. He was initially trained, initially means शुरुआत में, शुरुआत में इसको ट्रेन किया गया, यानी कि इसको प्रशिक्षण दिया गया। किसमें दिया गया? इन वोकल म्यूजिक, वोकल संगीत में। वोकल मीन्स होता है मुंह से, मुंह के जरिए, आवाज के जरिए पैदा किया जाने वाला संगीत। कुछ म्यूजिक को हम पैदा करते हैं इंस्ट्रूमेंट्स के जरिए और कुछ म्यूजिक को हम करते हैं अपने मुंह के जरिए, तो उसे कहते हैं वोकल म्यूजिक, यानी कि जिसको अपने मुंह के जरिए बनाया गया हो, मुंह के जरिए पैदा किया गया हो, ऐसा संगीत। एंड देन, और उसके बाद, he tried his hand at the violin, और उसके बाद उसने वायलिन आजमाया, यानी कि उसने अपने हाथ का इस्तेमाल वायलिन पे किया, यानी उसने वायलिन प्रैक्टिस करना शुरू किया।
When he was about ten, when यानी जब, जब वह लगभग दस साल का था, अबाउट मीन्स लगभग, वॉज यानी पास्ट टेंस, था, थी, थे। He started liking sitar, he started liking, वह पसंद करना शुरू कर दिया। क्या? सितार। वह सितार पसंद करना शुरू कर दिया, यानी कि उसे सितार पसंद आने लगा। He was also trained in it, उसको प्रशिक्षण दिया गया या प्रशिक्षित किया गया। इन इट, इसमें, इसमें का मतलब क्या है? सितार को बजाने में। एंड और played it for about three years, और Mohan ने उसको बजाया फॉर अबाउट थ्री इयर्स, लगभग तीन साल के लिए, यानी कि तीन साल तक Mohan ने इसको बजाया भी। A German lady came to stay with Mohan's family to learn music from his father. A German lady came, एक जर्मनी की लेडी आई। जर्मनी के जो लोग होते हैं उसे कहते हैं जर्मन, जिस तरह से इंडिया के लोग को कहते हैं Indian. A German lady came, एक जर्मन लेडी आई, क्या करने के लिए आई? टू स्टे, ठहरने के लिए। किसके साथ? विथ मोहन्स फैमिली, Mohan की फैमिली के साथ। Mohan के बाद ऊपर कॉमा लगा हुआ है, बाद में एस लगा है, यानी इसको हम कहते हैं एपोस्ट्रोफी कॉमा। तो जहां पे एपोस्ट्रोफी कॉमा लगा हुआ होता है उसका मतलब का की के होता है। अगर मुझे कहना हो कि राजू की फैमिली, तो आप कह सकते हैं राजूस फैमिली, राजा की फैमिली राजास फैमिली, सोहन की फैमिली सोहन्स फैमिली। इस तरह से हम इसका इस्तेमाल करते हैं। सो, एक जर्मन लेडी यानी एक जर्मन औरत ठहरने के लिए आई Mohan की फैमिली के साथ, टू लर्न म्यूजिक, संगीत सीखने के लिए, फ्रॉम हिज फादर, उसके पिताजी से। It was then that the guitar entered in his life. यह वह वक्त था जब गिटार उसकी जिंदगी में प्रवेश किया। He began his experiments with that beautiful instrument. He began, उसने शुरू कर दिया। बिगिन का सेकेंड फॉर्म है बिगिन। उसने शुरू कर दिया क्या? हिज एक्सपेरिमेंट, उसका प्रयोग, उसने अपना प्रयोग शुरू कर दिया। किसके साथ? विथ दैट ब्यूटीफुल इंस्ट्रूमेंट, उस खूबसूरत इंस्ट्रूमेंट के साथ। यह इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? यह इंस्ट्रूमेंट गिटार है। No other instrument now in my life. देखिए ये सेंटेंस के स्टार्टिंग में डबल इन्वर्टेड कॉमा लगा हुआ है ऊपर की तरफ। इसका मतलब यह है कि यह किसी के द्वारा कही हुई बात है। जब भी कोई बात कही जाती है तो उसको हमेशा डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कहा जाता है, यानी कि उस सेंटेंस के स्टार्टिंग में और उस, उस सेंटेंस के आखिर में डबल इन्वर्टेड कॉमा ऊपर की तरफ होता है।
No other instrument now in my life, अब मेरी ज़िंदगी में कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट नहीं है। I want to play the guitar only. I want to play, मैं बजाना चाहता हूँ, द गिटार, गिटार को, ओनली सिर्फ, मैं सिर्फ गिटार को बजाना चाहता हूँ। आइए यहाँ पे हम ये वांट का इस्तेमाल करना भी सीख लेते हैं। जैसे कि मैं खाना चाहता हूँ तो आप कह सकते हैं आई वांट टू ईट। मैं जाना चाहता हूँ आई वांट टू गो। मैं सोना चाहता हूँ आई वांट टू स्लीप। मैं उसे मारना चाहता हूँ I want to beat him. इस तरह से आप वांट का इस्तेमाल करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। Said Mohan to himself. Said Mohan यानी कि Mohan ने कहा, टू हिमसेल्फ अपने आप से। Mohan ने अपने आप से कहा। क्या कहा? Mohan ने अपने आप से कहा कि अब मेरी जिंदगी में कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट नहीं है, मैं सिर्फ गिटार बजाना चाहता हूँ। Guitar took all his time. Guitar took, guitar ने ले लिया, टेक का सेकेंड फॉर्म टुक, गिटार ने ले लिया ऑल हिज टाइम, उसका सारा वक्त, उसका सारा समय गिटार ने ले लिया, यानी कि अब वह गिटार में बिजी हो गया। Guitar, the whole day guitar. Ours is a family where sitar, vocals and classical violin are practiced. The guitar does not have the effect which our instruments do, and moreover, it's not from India, said one of the family members. Said one of the family members. Family के मेंबर्स में से किसी एक ने कहा। क्या कहा? Guitar, the whole day guitar, guitar पूरा दिन guitar. Ours is a family, हमारी फैमिली है, मतलब कि ऐसी फैमिली है, वेयर जहां पे sitar, vocals and classical violin are practised, जहां पे सितार, वोकल्स और क्लासिकल वायलिन का अभ्यास किया जाता है। क्लासिकल का मतलब सांस्कृतिक या शास्त्रीय, इसका इस्तेमाल किया जाता है या इसका अभ्यास किया जाता है। The guitar doesn't have the effect, guitar में वह असर या वह इफेक्ट नहीं है, विच जो कि आवर इंस्ट्रूमेंट्स डू, जो कि हमारे इंस्ट्रूमेंट्स करते हैं, यानी कि जो इफेक्ट हमारे इंस्ट्रूमेंट्स प्रोड्यूस करते हैं, पैदा करते हैं, वो इंस्ट्रू-, वह इफेक्ट इस गिटार में नहीं है। एंड और मोर ओवर, इसके अलावा, इसके अतिरिक्त, इट्स नॉट फ्रॉम इंडिया, यह हिंदुस्तान से नहीं है। इट्स का मतलब इट इज है। इट्स नॉट फ्रॉम इंडिया, यह हिंदुस्तान से नहीं है। Said one of the family members, family members में से एक ने कहा।
आगे बढ़ते हैं। Do you know your father does not approve your love for the guitar? क्या तुम जानते हो तुम्हारे पिताजी डज नॉट अप्रूव, परमिशन नहीं देते हैं, यानी कि एक्सेप्ट नहीं करते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं, योर लव तुम्हारे प्यार को, फॉर द गिटार गिटार के लिए, यानी कि क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे पिताजी तुम्हारे गिटार के प्यार के लिए परमिशन नहीं देते हैं। सेड हिज आंटी, उसकी आंटी ने कहा ऐसा। But his mother came to help him, लेकिन उसकी मम्मी, हिज मदर कैम, उसकी मम्मी आई, क्या करने आई, टू हेल्प हिम, उसे मदद करने के लिए। और क्या कहा, कहती हैं let him follow his heart's desire, उसे उसकी दिल की इच्छा को फॉलो करने दो, यानी कि उसे उसे दिल की इच्छा पर अमल करने दो। सी डिक्लेयर्ड, उन्होंने यह घोषित कर दिया, यानी कि सबके सामने उन्होंने यह बोल दिया। Then his father started supporting him, तब उसके बाद उसके पिताजी स्टार्टेड यानी कि शुरू कर दिया, सपोर्टिंग यानी सपोर्ट करना, हिम उसको, तब उसके फादर ने उसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया, किसके लिए, गिटार बजाने के लिए। ही वॉज ओवरजॉयड, वह बहुत ज़्यादा खुश हो गया, बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया। एंड डिसाइडेड, और फैसला किया, to modify this western instrument, और फैसला किया टू मॉडिफाई बदलने का या परिवर्तन लाने का, दिस वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट इस पश्चिमी इंस्ट्रूमेंट में। वह बहुत खुश हो गया और उसने फैसला किया यह वेस्टर्न इस पश्चिमी इंस्ट्रूमेंट के अंदर बदलाव लाने का। He tried to make it suitable for playing pure Indian classical music. He tried, उसने कोशिश की, टू मेक इट सूटेबल, इसको योग्य बनाने की, सूटेबल मीन्स योग्य, मेक मीन्स बनाना, इट मतलब इसे, इसे योग्य बनाने की कोशिश की, फॉर प्लेइंग बजाने के लिए, क्या बजाने के लिए, pure Indian classical music, pure means शुद्ध, इंडियन मीन्स भारतीय, क्लासिकल मीन्स शास्त्रीय, म्यूजिक मतलब संगीत, शुद्ध भारतीय शास्त्रीय संगीत बजाने के लिए इसने इसे योग्य बनाने का कोशिश किया। He spent two more years with guitar only. He spent, उसने गुजारे, टू मोर इयर्स दो साल और अधिक, विथ गिटार ओनली सिर्फ गिटार के साथ, यानी कि उसने और दो साल अपने गुजारे सिर्फ गिटार के साथ। वन इवनिंग, एक शाम, there was a gathering of close family friends, एक शाम को एक गैदरिंग थी। गैदरिंग मीन्स लोगों का जमा होना किसी चीज़ के लिए, यानी कि वो छोटी सी पार्टी हो सकती है या बर्थडे पार्टी हो सकती है या कोई फंक्शन हो सकता है, तो उसे कहते हैं गैदरिंग। लोगों का जमा होना उसे हम कहते हैं गैदरिंग। सो, एक गैदरिंग के अंदर जमा हुए, कौन जमा हुए? ऑफ क्लोज फैमिली फ्रेंड्स, करीबी फैमिली के जो फ्रेंड्स थे वो एक शाम जमा हुए। In this small gathering Mohan's brother, sister and nephews played music on their classical instruments. इस छोटी सी गैदरिंग के अंदर Mohan के भाई, मोहन्स ब्रदर, Mohan के भाई, सिस्टर, बहन एंड नेफ्यूज, और इनके जो नेफ्यूज थे, played music on their classical instruments, उन्होंने म्यूजिक बजाया अपने क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर, यानी कि जो उनके सांस्कृतिक जो इंस्ट्रूमेंट्स थे उसके ऊपर उन्होंने क्या किया, म्यूजिक बजाया। कौन कौन बजाया? उसके भाई, उसकी बहन और उसके nephews. There was a great appreciation, उनकी बहुत तारीफ हुई, यानी कि बहुत ज़्यादा तारीफ की गई सभी लोगों की। Mohan टू, Mohan ने भी एक्सप्रेस्ड यानी जताया, his wish अपनी इच्छा, टू परफॉर्म यानी उसको करने के लिए। Mohan ने भी इच्छा जताई कि वह अभी म्यूजिक बजाएगा। परफॉर्म मतलब होता है बजाना या किसी के सामने कुछ चीज प्रस्तुत करना या कुछ करना। ही प्लेड ऑन गिटार, उसने गिटार बजाया। आफ्टर हिज परफॉर्मेंस, उसके परफॉर्मेंस के बाद, अ रिलेटिव सेड, एक रिलेटिव ने कहा, you need to work very hard with the new instrument. You need to work very hard, you need तुम्हें जरूरत है, टू वर्क वेरी हार्ड बहुत ज़्यादा मेहनत करने की, बहुत ज़्यादा मेहनत करके काम करने की, विथ द न्यू इंस्ट्रूमेंट इस नए इंस्ट्रूमेंट के साथ, तुम्हें इस नए इंस्ट्रूमेंट के साथ बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है या आवश्यकता है, ऐसा एक रिलेटिव ने कहा, यानी कि किसी संबंधी ने कहा। One of the relative said, उन्हीं सगे संबंधियों में से एक ने क्या कहा, वो कहते हैं if it were the sitar, अगर ये सितार होता, यानी कि Mohan ने वहां बजाया गिटार, अगर वो गिटार ना बजाता बल्कि वो सितार बजाया होता तो क्या होता। आगे लिखा है you would have been in competition with your brother and sister if it were not, sorry, if it were the sitar, अगर वो सितार होता, you would have been in competition, तुम कंपटीशन में होते, तुम प्रतिस्पर्धा में होते, with your brother and sister, तुम्हारे भाई और बहन के साथ। You have already spent two years on it. You have already spent, तुमने पहले से ही गुजार दिए हैं, टू इयर्स दो साल, ऑन इट इस पर यानी कि गिटार पर। बट स्टिल लेकिन अभी भी, दिस इंस्ट्रूमेंट नीड्स मोर, लेकिन अभी भी इस इंस्ट्रूमेंट को ज़्यादा यानी और ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है।
After his performance someone said, इस परफॉर्मेंस के बाद समवन सेड, किसी ने कहा, the sitar's sound is like a flowing stream, sitar की आवाज है लाइक अ फ्लोइंग स्ट्रीम, एक बहते हुए झरने की तरह। सितार की आवाज एक बहते हुए झरने की तरह है। फ्लोइंग मतलब बहता हुआ या बहता हुआ। Your instrument doesn't have that depth. Your instrument doesn't have, तुम्हारे इंस्ट्रूमेंट में नहीं है, दैट डेप्थ, वह गहराई या वह गहरापन नहीं है। येट अनदर सेड, तभी किसी दूसरे ने कहा, your brother plays the violin, तुम्हारा भाई वायलिन बजाता है। His sur and taal are so beautiful, उसके सुर और ताल बहुत खूबसूरत हैं। What are you doing with this instrument, तुम इस इंस्ट्रूमेंट के साथ क्या कर रहे हो? Mohan was depressed and cried for the whole night. Mohan was depressed, Mohan उदास हो गया, सैड हो गया, एंड क्राइड और रोया, फॉर द होल नाइट, पूरी रात भर रोया। Mohan उदास हो गया और पूरी रात रोया। He had already given 2 years of his life to this instrument. He had already given, उसने पहले से ही दे दिया था, 2 इयर्स, 2 साल, ऑफ हिज लाइफ, उसकी जिंदगी के, टू दिस इंस्ट्रूमेंट, इस इंस्ट्रूमेंट को, उसने इस इंस्ट्रूमेंट को पहले से ही 2 साल अपनी जिंदगी के दे दिए थे। बट फ्रॉम द हार्ट, लेकिन दिल से, I am made for guitar, there is no instrument for me but the guitar, he thought. उसने सोचा, उसने क्या सोचा? बट फ्रॉम द हार्ट, दिल से, लेकिन I am made for guitar, मैं गिटार के लिए बना हुआ हूँ। देयर इज नो इंस्ट्रूमेंट, कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट नहीं है, फॉर मी, मेरे लिए, बट द गिटार, लेकिन गिटार, यानी कि गिटार के अलावा मेरे लिए कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट नहीं है, मैं गिटार के लिए बना हुआ हूँ। यह बात वो दिल से कहता है। This instrument will become my face to the world. This instrument will become, यह इंस्ट्रूमेंट विल बिकम बनेगा या हो जाएगा, यह इंस्ट्रूमेंट बन, बनेगा या बन जाएगा। माई फेस, मेरा चेहरा, टू द वर्ल्ड, दुनिया के लिए, दुनिया के लिए यह इंस्ट्रूमेंट मेरा चेहरा बन जाएगा, मेरा फेस बन जाएगा। आई एम श्योर, मुझे पूरा विश्वास है, मैं सुनिश्चित हूँ। I am going to make it big, very big. I am going to make it, मैं इसे बनाने जा रहा हूँ, बिग बड़ा, वेरी बिग बहुत बड़ा। ही वॉज डिटरमिन्ड, उसने ऐसा फैसला लिया, दृढ़ निश्चय किया, पक्का वाला फैसला लिया।
Determined मतलब दृढ़ निश्चय करना। This experience took place when Mohan was only 16 years of age. This experience took place, यह अनुभव टुक प्लेस हुआ, यह अनुभव हुआ। टुक प्लेस या टेक प्लेस का सेकेंड फॉर्म है। यह अनुभव हुआ व्हेन, जब Mohan was only 16 years of age, जब Mohan सिर्फ 16 साल की उम्र का था। It was the turning point of his life, वह उसकी ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट था, यानी कि वह उसकी ज़िंदगी का एक अहम पड़ाव था, एक अहम मोड़ था, जहां से उसकी ज़िंदगी बदल गई। Mohan doubled his riyaz, Mohan ने अपनी प्रैक्टिस को डबल कर दिया। रियाज मीन्स किसी चीज़ को करने के लिए जो प्रैक्टिस करते हैं उसे कहते हैं रियाज। गिटार को अच्छी तरह से बजाने के लिए जो उसने प्रैक्टिस की उसको यहाँ पे रियाज कहा गया है। सो, Mohan ने क्या किया, Mohan ने गिटार बजाने की जो रियाज थी उसकी प्रैक्टिस तो उसको डबल कर दिया। डबल का सेकेंड फॉर्म डबल्ड है यहाँ पे। एंड प्रैक्टिस्ड, और अभ्यास किया, for about ten hours a day, for about लगभग टेन आवर्स दस घंटे, अ डे एक दिन में। Mohan ने क्या किया, Mohan ने अपने अभ्यास को डबल कर दिया और एक दिन में लगभग दस घंटे वो गिटार की प्रैक्टिस करने लगा। He also studied other aspects of the guitar. He also studied, उसने अध्ययन भी किया। क्या अध्ययन किया? Other aspects of guitar, guitar के दूसरे कुछ खास जो पहलू थे, खास जो फीचर्स यानी कि उसकी विशेषताएं थी, उसके ऊपर भी उसने अध्ययन किया। किसने? Mohan ने। He decided to incorporate the speciality, technique and sound of every instrument into the guitar. He decided, उसने फैसला किया, टू इनकॉर्पोरेट यानी कि समावेश करने का, सम्मिलित करने का या समाविष्ट करने का। क्या चीज समाविष्ट करने का? द स्पेशलिटी यानी कि खासियत, खुसूसी चीज, टेक्निक यानी कि जो काम करने का तरीका होता है यानी कि टेक्निक, जिसको हम कहते हैं हिंदी में कहते हैं तकनीक, इंग्लिश में कहते हैं टेक्निक, एंड साउंड और आवाज, ऑफ एवरी इंस्ट्रूमेंट, हर एक इंस्ट्रूमेंट की आवाज को उसने समावेश करने का फैसला किया। इनटू द गिटार, गिटार में उसने गिटार में स्पेशलिटी, टेक्निक और साउंड, हर एक इंस्ट्रूमेंट के साउंड, टेक्निक और स्पेशलिटी को गिटार के अंदर समावेश करने का, उसमें डालने का उसने फैसला किया। He wanted to invent something which gave the sound and tune of the western guitar but could be played like an Indian, like an Indian veena. He wanted, वह चाहता था, टू इन्वेंट आविष्कार करना, समथिंग कुछ, वह कुछ आविष्कार करना चाहता था, विच जो कि Gave the sound and tune of the western guitar, जो कि पश्चिमी गिटार के ट्यून और साउंड को देता। क्या देता? वो चीज देता जो वो इन्वेंट करना चाहता था। बट लेकिन could be played, लेकिन जो वो इन्वेंट करता उसको बजाया जा सकता था। कैसे? लाइक एन इंडियन Veena, उसको एक हिंदुस्तानी Veena की तरह उसे बजाया जा सकता। इस तरह की वो एक चीज़ इन्वेंट करना चाहता था जो वह वेस्टर्न गिटार की ट्यून और साउंड को देना चाहता था। Not only the sound that my instrument produces is important, सिर्फ साउंड ही नहीं जो कि मेरा इंस्ट्रूमेंट प्रोड्यूस करता है इंपॉर्टेंट है, बट लेकिन it must also express my vision, बल्कि यह मेरे विजन को भी जरूर जताता, यानी मेरी सोच को भी, मेरी दृष्टि जो मेरी सोच है उसको भी यह जताता, एक्सप्रेस करता। What I want to say through the instrument, और वह चीज जो मैं इंस्ट्रूमेंट के जरिए बोलना चाहता हूं। He said to himself, उसने अपने आप से ऐसा कहा। एंड और finally with untiring efforts and understanding of ragas he created the wonderful Mohan Veena. और आखिरकार, फाइनली आखिरकार, विथ अनटायरिंग एफर्ट कभी ना थकने वाले प्रयास से, एंड और अंडरस्टैंडिंग ऑफ रागाज राग की समझ से, ही क्रिएटेड उसने पैदा किया या उसने एक बनाया, द वंडरफुल Mohan Veena, एक वंडरफुल अद्भुत Mohan Veena बनाया। टुडे आज, द वर्ल्ड नोज दुनिया जानती है, Mohan, Mohan को दुनिया जानती है, एज के रूप में, किसके रूप में? पंडित विश्व Mohan भट्ट। आज Mohan को दुनिया जानती है पंडित विश्वा Mohan भट्ट के नाम से। Winner of a Grammy award, एक ग्रैमी अवार्ड के विनर के रूप में Mohan को दुनिया आज जानती है, जिनका नाम है Pandit Vishwa Mohan Bhatt. I just followed my heart's passion and here I am, said Mohan at the award ceremony in 1993. 1993 में एक अवार्ड सेरेमनी में, अवार्ड सेरेमनी मत-, मतलब होता है पुरस्कार समारोह, जहाँ पे पुरस्कार दिया जाता है, ट्रॉफियां वगैरह दी जाती है, मेडल्स वगैरह दिए जाते हैं, उसको कहते हैं अवार्ड सेरेमनी। सो एक पुरस्कार समारोह के अंदर Mohan ने कहा, मतलब कि ये जो Mohan है इन्होंने क्या कहा, I just followed, मैंने सिर्फ अमल किया, माई हार्ट्स पैशंस, मेरे दिल के जुनून पे, जो कुछ मेरे दिल ने कहा मैंने उसको फॉलो किया। एंड और हियर I am, और मैं यहाँ हूँ, यानी कि आज मैं यहाँ हूँ। आज मैं क्या बन गया हूँ? पंडित विश्वा Mohan भट्ट बन गया हूँ। इस तरह से उनका कहना था। आई होप स्टूडेंट्स यह वीडियो लेक्चर आपको बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। सो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा, और आपके कुछ सजेशन हो तो वो भी आप दे सकते हैं। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि इस वीडियो लेक्चर के जरिए उनकी इंग्लिश इंप्रूव हो, उनको फ़ायदा पहुंचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक एंड जय हिंद।